नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा में दांडी यात्रा पर एक टिप्पणी लिखें, ऐसा प्रश्न पूछा जाता है, जिसमें कि आपको अगर आप उससे लिखते हैं तो तीन नंबर आपको कंफर्म मिल जाते हैं। तो दांडी यात्रा पर एक टिप्पणी कैसे लिखा जाता है, तो दांडी यात्रा के बारे में जानेंगे तो हम उसे अच्छे से लिख सकते हैं। तो दांडी यात्रा क्या था, देखिए, महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को अपने 78 विश्वसनीय सहयोगियों के साथ दांडी यात्रा प्रारंभ की। यानी कि दोस्तों, महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को अपने 78 मित्र या सहयोगी या विश्वसनीय सहयोगियों के साथ 78 आदमी के साथ उन्होंने यात्रा शुरू की, यानी प्रारंभ की। यह यात्रा साबरमती, यह यात्रा साबरमती आश्रम से दांडी तक 240 मील की दूरी 24 दिन में पूरा हुई। तो साबरमती से दांडी तक जाने में उसे 224 मील की दूरी को 24 दिनों में पूरी कर ली। इस यात्रा का उद्देश्य समुद्र के पानी से नमक बनाकर कानून का भंग करना था। इसके साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन हो गया। देश के विभिन्न भागों में नमक कानून तोड़कर सत्याग्रह प्रारंभ किया। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 ईस्वी को 78 आदमियों के साथ दांडी यात्रा प्रारंभ की। यह यात्रा साबरमती आश्रम से शुरू किया था और 240 मील की दूरी को 24 दिनों में पूरा कर ली। इस यात्रा का उद्देश्य था कि समुद्र के पानी से नमक बनाकर नमक कानून को भंग करना था। इसके साथ ही सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हो गया। देश के विभिन्न भागों में नमक कानून तोड़कर सत्याग्रह प्रारंभ किया। तो दोस्तों, आप इसे कॉपी पर उतार लें और दो तीन बार जरूर पढ़ें और आपको याद हो जाएगा कि दांडी यात्रा पर एक टिप्पणी लिखें। तो दांडी यात्रा क्या था आप समझ गए, आपका कंफर्म है। अगर ये क्वेश्चन पूछ दिया जाता है तो तीन से चार नंबर आपका कंफर्म आ जाएगा। धन्यवाद।